वेलकम तो कॉक्टिस इंडिया एंड आई एम यो होस्ट दादा बाटेंडर फ्रिंस आज का सब्जेक्ट जो है वो बहुत इंट्रेस्टिंग एक सब्जेक्ट है 5 strongest alcohol in the world जी हाँ आज इस वीडियो में हम लोग के countdown show रखा है जहां पर मैं आपको वताने बाला हूँ पांच उन alcohol bottles का नाम और alcohol का नाम जो शायद अपने सुना है इतना खतरनाक है कि आप अगर उन bottles को हाथ मेलेंगे तो आपको काफी सारे statutory warning मिल जाएगा किसी किसी bottle में तो 13 से 14 statutory warnings है तो चलिए इस वीडियो को शुरू करते है और देखते है 5 strongest alcohol का कोई भी alcohol bottles अगर आप लेते हैं अपना हाथ में तो देखिएगा उसमें alcohol percentage को mention किया गया है specially अगर आप beer देखेंगे तो उसमें 4% alcohol है विस्की में mostly 40% alcohol होता है wine की तरफ देखेंगे तो 15% alcohol होता है और अगर अब bottles आपको इंडिया में मिलता है उसका maximum alcohol percentage जो है वो 50 है इससे ज्यादा नहीं है क्योंकि इंडिया में allowed नहीं है इंडिया में 50 से उपर alcohol को sale आप नहीं कर सकते हो हाँ except goa आपकर goa में जाओगे तो आपको ऐसा बहुत alcohol मिल जाएगा जिसका percentage 50 से भी काफी ज्यादा है और मैं इस वीडियो में जो भी alcohol का नाम बोलने वाला हूँ वो सब 50 से काफी ज्यादा है काफी ज्यादा इसको देखेंगे यह एक aacenth है जो आपने सुना होका यह एपसंट का नाम एपसंट वर्ट वर बहुत बहुत हमस्त है तो देखी एगा यहां पर लिखार 50 पर संट अलकॉहल मतलब ऐप से जो है यह सबसे स्प्रॉंगेस्ट एलकॉहल में नाम है अगर फिर भी देखिए यहां पर 50 पर सथंड वो है 50% maximum यह इंडिया में सेल होड़ा है तो इसलिए 50% maximum हला कि यह absent आपको 80% alcohol भी मिल जाएगा चलिए वीडियो को आगे बढ़ाते हैं तो countdown में पांचवे नंबर पर आता है बकाडी 151 rum इसका नाम 151 क्यों रखा गया क्योंकि इसका जो प्रूफ है वो है 151 अब यह जो प् काडी लिमिटेड हैमेलिटन बर्मीडा इस बॉटल के ऊपर मल्टिपल वर्निंग्स को मेंशन किया गया है बॉटल्स और आल्सों एक्यूप्ट विधा स्टेलने स्टिल फ्लेम एरस्टर क्राइंट ऑन दा नेक ऑफ दा बॉटल तो प्रिवेंट दर रम इंसाइड बॉट कोटल फॉर इगनाइटिंग यह आम तोर पर बहुत मीथे या कॉक्टिल्स के लिए यूज किया जाता है डायरेक्ट तो आप बिल्कुल खोशिश ना करें यह आपका फ्रोट को बर्न करके निकल जाएगा बहुती डेंजरिस है यह अलकोहल तो देखा जाए तो यह आल्मो भी जुरुरत मत किजिएगा उसको स्ट्रेथ पीने के लिए मतलब नीट पीने के लिए 1963 से 2016 तक इस प्रोड़क को सेल किया जा रहा था मगर अभी 2016 के बाद उसको डिसकंटिन्यू कर दिया गया है तो याद रखिएगा बकाडी 151 रम का नाम चलिए आगे बरते हैं और दे सेंटेज है 88% सोची एक बार 88% एलकोहल के साथ इस वाटका को सेल किया जाता है जिहां यह एक वाटका है और वो भी ट्रिपल डिस्टिल वाटका और बलकन 176 इतना स्ट्रॉंग है कि लेवल में 13 डिफ्रेंस वार्निंग को धरसाया गया है बलकन वाटका एक वाटका है और यह स्मॉल बैचस में तयार किया जाता है सच में एक किलर ड्रिंक है बिल्कुल कोशिज मत किजिएगा इसको नीट पेने के लिए चलिए आगे बढ़ते हैं और तीन नंबर पे कौन है एक बार देख लेते हैं हैप्सबर्ग गोल्ड लेबल प्रिमियम रिज बॉटल में 89.9% एलकोहल को मेंशन करने के साथ साथ और एक स्लोगन को भी लेबल किया गया है जहां पर लिखा गया है देर इस नो रूल्स हाला कि हम अभी भी आपको केबल एक नियम का पालन करने के सुजाव देंगे कि इसे मिकसर के साथ पिए अपना स्टांड मत दिखा ये इस एलकोहल के साथ एपसंद के साथ बहुत मिथ जुरा हुआ है एपसंद के साथ बहुत गल्पगाथा जुरा हुआ है और इसको हम लोग हरे रंग की पड़ी की नाम से जानते हैं मतलब ग्रीन पड़ी की नाम से जानते हैं एपसंद इस बेस्ट नोन टू इंडियूस हेल यूशिलेशन एफेक्ट एंड इस ड्रंक्स बाइ मेनी आर्टिस्ट फॉर क्रिटिविटी एंड कमिंग आप विद नियू आइडियस सच में ज्यादा भी दे के बाद सचमुच हम लोग आर्टिस्ट ही तो बन जाते हैं चलिए मूव करता है नंबर टू पे और देखता है कि कौन है ब्रुशे लदी कौड्रोपेड ये एक सिंगल मौल्ट विस्की है जी हां और आप सुनकर हैरान हो जाएंगे कि इसका अलकोहल परसेंटेज जो है ये है 92% अलकोहल 92 सोचिए एक बार सो डेफिनेटली इस आमोस्ट अलकोहलिक सिंगल मौल्ट विस्की 17th सेंचुली में क्वाड्रूपल डिस्टिलेशन मेथाट को एपलाई करके एक्स्ट्रिमली प्योर और पोटेट विस्की में प्रुपांतर किया गया था इस विस्की के बारे में लेजिन्स कहते है कि 1695 में एक हाइब्रेडियन ट्रेविलर ने कहा था एंसेंट पाउफुल स्परिट मतलब इसको अगर ट्रांसलर करते है गैलिक में पेरलिस विस्की है मतलब खतरनाक विस्की है और यार ब्रुशलादी अगर मुझे फॉर एवर टू सिप्स एंड यू गो ब्लाइंड एंड ट्री सिप्स एंड यू एक्सपायर ओन दा स्पॉर्ट ओ यार ब्रुशलादी अगर मुझे सच में मिलता तो मैं एक बार निट ट्राई करता हूँ जोग सपाट बिल्कुल मत त्राई के जी भाई मर जाएंगे क्या बोल रहा है सुनिए चलिए आगे बढ़ते हैं और नमबर वन पे कौन है वो भी आपको बोल देता है आप लोग शायद जानता है या सुना हुआ नाम है और इसका नाम है एवर क्लियर ग्रीन जी हाँ ये 95% अलकॉहल के साथ सेल किया जाता है सो एवर क्लियर निश्चित रूप में सबसे स्ट्रॉंग अलकॉहलिक ब्रिंक है ये एक रेक्टिफाइट स्पिरिट है जी हाँ ये एक रेक्टिफाइट स्पिरिट प्रोडूस्ट बाइदा अमेरिकन कंपनी कॉल लेक्स को और ये एक ग्रेंट स्पिरिट है जो बॉट्रिट होता है बहुत सारा डिफरेंट डिफरेंट प्रूप में जैसे कि 120, 151, 189 and 190 प्रूफ 190 प्रूफ का मतलब आपको समझ में आचुका होगा उसको हाफ कर दीजे तो वो है अलकोहलिक स्टेंथ मतलब 95% अलकोहल और ये अलकोहल कम्प्लिटली टेस्टलेस, कलरलेस और ओडरलेस लिक्यूड है एकदम वोटका जैसा देखने में है बॉटल की लेबल में काफी सारा वर्निंग के साथ साथ क्लेरले मेंशन किया गया कि स्ट्रेथ ड्रिंकिंग बिलकुल ना खड़े ड्यू तो इस मार्केट प्रिविलेंस एंड हाई अलकोहल कंटेंट दा प्रोडक्ट हस बिकम आइकॉनिक विद अनौर्टरियस रेपुटेशन इन पॉपुलर कल्चर मतलब सच में यार ये तो कोख्यात हो गई इगनाइट काकर पदा इन पाइं मतलब जब फ्लोर में आँध जलाना पदता ही सच में अचा लगता है तो प्लीज फीरणस लाइक शेर सब्सक्राइब करना मत भूलिएगा मिलेंगे बहुत जल्द एक नए काक्टिल नए मौक्टल, नए इंट्रिस्टिंग सब्जिट के साथ तब तक के लिए, बाइ-बाइ and टेक क्यार, प्लीस ड्रिंक रिस्पॉंसिबली